और अब हम बात करने जा रहे हैं दो ऐसे लोगों की जो एक परिवार के लिए मुश्किल घड़ी में फरिश्ते की तरह आए। शनिवार यानी 30 सितंबर को इंडिगो का एक विमान रांची से दिल्ली जा रहा था। उड़ान भरने के कुछ देर बाद ही विमान में अनाउंसमेंट हुआ कि एक छः महीने के बच्चे को सांस लेने में तकलीफ हो रही है, कोई डॉक्टर हैं तो मदद को आगे आए। और उसी वक्त फ्लाइट में मौजूद आईएएस अफसर Dr. नितिन कुलकर्णी और Dr. मुजम्मिल फिरोज मदद को आगे आए। बच्चा जन्म से ही हृदय रोग से पीड़ित है और इलाज के लिए ही परिवार उस वक्त दिल्ली जा रहा था और तभी बच्चे की तबीयत जो है वो बिगड़ गई। आगे क्या कुछ हुआ ये जानने के लिए सीधा हम उन्हीं डॉक्टरों से जुड़ते हैं जिन्होंने इस बच्चे की जान बचाई है। तो दोनों खास मेहमान हमारे साथ हैं, मेडिकल बैकग्राउंड वाले आईएएस अधिकारी हैं डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी और Dr. मुजम्मिल फिरोज। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। और सबसे पहले तो साधुवाद है आप दोनों को कि एक बच्चे की जान आपने बचाई और एक परिवार के लिए आप दोनों ही किसी फरिश्ते से कम नहीं हैं, क्योंकि जिस वक्त ज़रूरत थी उस वक्त मदद मिली है। डॉक्टर नितिन, मैं पहले आपके पास ही आऊँगी, क्या स्थिति उस वक्त पैदा हुई थी? क्योंकि जब जब कोई मरीज़, चाहे वो छोटा बच्चा हो चाहे वो किसी भी उम्र का हो, ऐसी स्थिति में होता है तो नर्वसनेस तो होती ही होगी। क्या कुछ हुआ उस वक्त वो बताएं हमारे दर्शकों को।
टेक ऑफ हुई तो लगभग 15-20 मिनट के बाद जब हम लोग अपना वो सर्विस इन फ्लाइट सर्विस शुरू ही हुई थी और हम लोग भी अपना जो टिफ़िन वगैरह है वो खोल के उसको शुरू करने वाले थे, तभी अचानक से मैं फर्स्ट रो में बैठा हुआ था तो अचानक से अनाउंसमेंट हुई कि एक बच्चे को काफ़ी तकलीफ हो रही है, तो कोई डॉक्टर्स है तो आप हेल्प कर सकते हैं करके। तो मैं सीधा खड़ा हुआ और उन्होंने कहा कि, मैंने कहा कहाँ है बच्चा, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं थी कि वो बच्चा कितना बड़ा है या कि उसको क्या हो रहा है। तो उन्होंने बताया कि उन्होंने बच्चे और माँ को जो सबसे फ्लाइट के पीछे का हिस्सा रहता है वहाँ अलग से बिठा के रखा हुआ था। तो मैं वहाँ गया और मैंने देखा कि एक अत्यंत छः महीने का कमज़ोर बच्चा एक माँ के गोद में है। माँ केवल बदहवास होकर बिलख रही थी और वो केवल मेरा बच्चे को बचाइए बच्चा करके गुहार कर रही थी। तो मैंने देखा कि बच्चे को सांस लेने में काफ़ी ज़्यादा कठिनाई हो रही थी, वो पूरी शरीर से सिकुड़ रहा था और स्पष्टतः उसे कुछ समस्या हो रही थी। तो मैं उनसे बातचीत करके समझने की कोशिश कर रहा था कि बच्चे ने कुछ खाया है, कुछ दूध का कभी-कभी होता है कि कुछ खाते पीते समय भी सांस की नली में कुछ चला जाता है। और मैंने उसके पिता से बात करके समझने की कोशिश की तो उसने बताया कि भाई हम लोग इलाज के लिए जा रहे थे, बच्चे को पूर्व से ही एक कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज़ है। तो मैंने कहा आपके पास कुछ पेपर्स है तो आप दिखा सकते हैं। तो जब तक वो पेपर दिखाते तब तक हम लोग उसको कुछ थोड़ा सा कोशिश करने लगे कि कुछ मसाज वगैरह करके और बच्चे की पल्स वल्स सब समझने की कोशिश मैं कर रहा था। और उसी समय डॉक्टर मुजफ्फिल भी ज्वाइन कर लिए, तो हम लोगों को काफ़ी सहूलियत हुई। दोनों ने मिलकर फिर हम लोगों ने उसको टेक ओवर कर लिया। बच्चे को अपने हम लोगों ने अगर पेरेंट्स से अपने पास ले लिया, क्योंकि वो संभव नहीं था कि माँ के गोद में रख के उसका इलाज किया जा सके। और उसके बाद फिर हम लोगों ने ऑक्सीजन की व्यवस्था की और उसके बाद ऑक्सीजन सप्लाई शुरू हुआ। तभी भी बच्चे को जो कठिनाई थी वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रही थी।
और हम लोग भी चिंतित थे क्योंकि वो जो मास्क था ऑक्सीजन का वो भी काफ़ी बड़े साइज़ का था, वो कोई नियोनेटल मास्क नहीं था।
बिल्कुल।
हम लोग अपेक्षा भी नहीं रखते कि सभी चीज़ वहाँ उपलब्ध हो, लेकिन डॉक्टर ने बहुत अच्छे से उन्होंने भी हैंडल किया। और उसके बाद हम लोगों ने ऑक्सीजन सिलेंडर्स क्रू ने तुरंत उपलब्ध करा दिए, उसको कनेक्ट करके ऑक्सीजन सप्लाई शुरू हुआ। और फिर हम लोग दवाई खोजने लगे, कुछ स्टेथोस्कोप मिल गया। तो ये सब चीज़ें मिलने के बाद हम लोगों को भी थोड़ा सा हिम्मत बंधी और उसको हम लोगों ने फिर आगे बढ़ाया। और 15-20 मिनट काफ़ी क्राइसिस में गुजरा, लेकिन उसके बाद ऐसा लगा कि अब शायद हम लोग इसको बचा लेंगे।
बिल्कुल। जी Dr. Muzammil Firoz, मैं आपके पास भी आना चाहूँगी। यहाँ पर जो बात डॉक्टर कुलकर्णी कह रहे हैं कि उस वक्त जो 15-20 मिनट होते हैं वो बहुत क्रूशियल होते हैं और उसी वक्त अगर मदद मिल जाती है तो कई बार मरीज़ के लिए वो बिल्कुल जिसे कहते हैं ज़िंदगी वरदान मिल जाने वाली बात वहाँ पर होती है और वही हुआ है। आप किस तरह से देखते हैं जब अब आप याद करते हैं उस वक्त को, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ लग रहा होगा, क्योंकि पेशेंट की जो हालत थी और उनकी माँ की जो स्थिति थी, लगा होगा कि स्थिति वाकई बहुत गंभीर है।
हम्म। जी, आ, ऐसे जब हम लोगों ने सर को देखा जाते हुए तो मुझे एक्चुअली इमरजेंसी वाली चीज़ सुनाई नहीं दी थी, पर मैंने जब सर को जाते हुए देखा उसके बाद मैं पीछे उनके गया, वहाँ जाकर के जैसे सिचुएशन समझ में आ रही थी, सर ऑलरेडी वहाँ लगे हुए थे। और पहले तो मुझे बिल्कुल चीज़ें समझ में नहीं आ रही थी कि ये हो क्या रहा है बच्चे को, क्योंकि सडनली इस तरीके से जैसा सर ने बताया मुझे भी लगा कि शायद एस्पिरेट हुआ होगा। बैक टैपिंग वगैरह करने के बाद जब मुझे लगा कि नहीं शायद एस्पिरेशन का इशू नहीं है, इस बीच सर ने कागज़ लेकर के फिर उसकी हिस्ट्री लेकर के बताया कि इसको कुछ कॉन्जेनाइटल डिजीज भी है, तब हम लोगों को थोड़ा सा पिक्चर क्लियर हुआ।
हम्म।
अच्छा, एक बात और ये है कि इस टाइम पे हमारे साथ एक डॉक्टर साहब और थे, डॉक्टर लोकेश, आ, वो सर्जन है प्रैक्टिसिंग पटना के।
हम्म, हम्म।
उनको मेंशन करना ज़रूरी होगा क्योंकि ऑब्वियसली सर लीड कर रहे थे, मैं सर के साथ ही था, मगर डॉक्टर लोकेश ने भी बड़ा अच्छा काम किया और हम लोगों ने एज अ टीम ही काम किया, क्योंकि अगर मैं अकेला होता पता नहीं मैं क्या करता। और जो भी डिसीजन बनाने पे था, दवाइयाँ क्या यूज़ करनी है, कैसे देनी है, वो तो हम कर सकते हैं, पर बच्चे का साइज इतना छोटा था, बच्चा इतनी कम एज का था और इतना कमज़ोर था कि उसके लिए प्रॉपर डिसीजन बनाना मुश्किल होता है। ठीक है, वैसी कठिन स्थिति में चूंकि सर का साथ था और डॉक्टर लोकेश लगातार लगे हुए थे, तो हम लोगों ने ये ऑटोमेटिकली मतलब एक टीम हमारी बन गई थी और हम लोगों ने जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल। बिल्कुल, एक टीम की तरह आप लोग साथ में आए और सबने मिलकर वहाँ पर फैसले लिए और वो सभी फैसले जो हैं उस बच्चे को ज़िंदगी देते हुए नजर आए।
और वो कॉर्डि हाँ जी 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 जी
डॉक्टर कुलकर्णी, यहाँ पर आ, मैं ये भी समझना चाहूँगी कि हम अक्सर देखते हैं कि इस तरह की स्थिति जो है वो पैदा होती है और किस्मत की ही बात है कि फ़्लाइट में इस तरह से कोई मिल जाए और आप लोग इतने अनुभवी लोग थे और वहाँ पर आप लोगों का होना ही उस परिवार के लिए बहुत बड़ी स्थिति में रहा। लेकिन कई बार हम देखते हैं, खासकर कोविड के बाद हम देख रहे हैं कि लोगों को हार्ट अटैक बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो क्या अब ये ज़रूरत महसूस होने लगी है कि सीपीआर की ट्रेनिंग जो है वो आम लोगों को भी दी जानी चाहिए?
मैं कहूँगा कि जब पर्टिकुलरली कोविड के बाद हम लोग देख रहे हैं कि जिनको जिनको भी कोविड हुआ था उनमें काफ़ी ऐसे अनयूजुअल डिजीज जिसको कहते हैं वो अचानक से सिम्टम्स आने लगते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो हमें एक तो मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए और केवल सीपीआर ही नहीं, हम सभी को एक बेसिक इमरजेंसी की तरफ हमेशा उसको ट्रीट करना चाहिए। और अगर जो काम हम लोग कर रहे थे वो थोड़ा सा टेक्निकल जरूर था, मैं नहीं कहूँगा कि बहुत हर आम आदमी कर सकता है, लेकिन कई बार कुछ चीज़ें एक कॉमन सेंस जिसको हम लोग कहते हैं, और आजकल सभी लोग मेरे ख्याल से यूट्यूब और नेट पर बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी सीख चुके होते हैं, तो अगर हम लोग थोड़ा सा भी अपना कॉमन सेंस और प्रेजेंस ऑफ माइंड यूज़ करें तो बहुत सारी चीज़ें हम लोग सब लोग कर सकते हैं।
हम्म।
बस लेकिन एक सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि आपको रिस्पॉन्ड कैसे करते हैं, आप आपको तुरंत रिस्पॉन्ड करना है, वो सबसे ज़रूरी है। तो अगर आप शीघ्रता से रिस्पॉन्ड करेंगे तो ज़रूर आप किसी की मदद कर पाएंगे।
बिल्कुल। जिस बिल्कुल जिस तरह जिस वक्त आ, सबसे ज़्यादा जो शुरुआती वक्त होता है उसे ज़ाया ना किया जाए तो शायद हम जान बचा सकते हैं, कम से कम कोशिश तो की ही जा सकती है।
जी बिल्कुल।
बहुत बहुत शुक्रिया Dr. नितिन कुलकर्णी और Dr. मुजम्मिल फिरोज़ आप दोनों का, और आप दोनों ने जान बचाई एक बच्चे की, उसके लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का।
आप सबका धन्यवाद। मैं आपके माध्यम से केवल एक, एक ही बात सबसे अपील करना चाहता हूं कि जब भी कभी कुछ मौका आए और किसी को जरूरत पड़े तो कृपा करके किसी की भी हो मदद करने में हिचके ही नहीं, क्योंकि हो सकता है कि अगला नंबर आपका भी हो सकता है।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात आपने कही।
धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का।